अस्सलामुअलैकुम guys, welcome to my YouTube channel. Guys, आज की इस वीडियो में हम जिस टॉपिक को डिस्कस करेंगे वो टॉपिक है क्रैमर रूल्स। सॉल्व करेंगे इक्वेशंस हम by using Cramer rule. So video start करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। गाइस, यहाँ जो इक्वेशन हम सॉल्व करेंगे बाय यूजिंग क्रैमर रूल वो मैंने लिख ली है। इक्वेशन हमारे पास है three x plus two y is equal to four, four x minus three y is equal to eleven. So guys, यहाँ पर क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले हम कुछ फॉर्मूले हैं वो देख लेते हैं जो कि हमें रिक्वायर्ड होंगे जब हम क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे। थ्रू क्रैमर रूल हम दो सॉल्यूशन सेट मालूम कर रहे होते हैं, एक्स का सॉल्यूशन सेट और वाई का सॉल्यूशन सेट। एक्स के सॉल्यूशन सेट को मालूम करने के लिए हम डी एक्स को डिवाइड कर रहे होते हैं डी से, और वाई के सॉल्यूशन सेट को मालूम करने के लिए हम डी वाई को डिवाइड कर रहे होते हैं डी से। गाइज, यहाँ पर डी जो है वो डिटर्मिनेंट ऑफ कॉफिशेंट है, डी एक्स वो कॉफिशेंट है जो कि रिप्लेस होगा कांस्टेंट नंबर से। इसी तरीके से डी वाई भी एक कॉफिशेंट है जो कि रिप्लेस होगा कॉफिशेंट नंबर से। सो गाइज, यहाँ पर x और y की वैल्यू मालूम करने के लिए हमें इस फॉर्मूले की ज़रूरत है, d की हमें ज़रूरत होगी, dx की ज़रूरत होगी और dy की ज़रूरत होगी। सो, यहाँ पर हम d जिस तरीके से मालूम करेंगे वो फॉर्मूला मैं मेंशन कर रही हूँ। D हम मालूम करेंगे इस मैट्रिक्स के through A one A two and B one B two. इसी तरीके से dx हम मालूम करेंगे C one C two and B one B two matrix के थ्रू। और गाइज, इसी तरीके से dy हम मालूम करेंगे A one A two and C one C two matrix के थ्रू। सो यहाँ पे ये फॉर्मूले हैं जो हम यूज़ करेंगे क्रैमर रूल की इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए। फॉर्मूले के मुताबिक गाइज हमें A one A two, B one B two and C one C two की वैल्यूज़ चाहिए होंगी जो हम इस इक्वेशन से फाइंड कर लेते हैं जो कि क्वेश्चन में हमें दी हुई है। जो फर्स्ट गाइड गाइज हमारी वैल्यू होगी ए वन, उसको कंसीडर करेंगे, इसको हम ए टू कंसीडर कर लेंगे। इसी तरीके से इस वैल्यू को बी वन कंसीडर करेंगे, प्लस टू को और माइनस थ्री को हम बी टू कंसीडर कर लेंगे। फोर को हम सी वन कंसीडर करेंगे और इलेवन को सी टू हम कंसीडर कर लेंगे, जिसके थ्रू हम मज़ीद आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो हम सॉल्यूशन अपना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गाइस हम यहाँ डी मालूम कर लेते हैं। डी का फॉर्मूला है A one A two B one B two. So मैंने यहाँ लिख लिया है। अब मैं इनकी वैल्यूज़ लिख लेती हूँ। ए वन ए टू की वैल्यूज़ हमारे पास थ्री और फोर हैं, सो मैं यहाँ थ्री और फोर लिख रही हूँ। इसी तरीके से बी वन बी टू की वैल्यूज़ हमारे पास टू और माइनस थ्री है, जो मैंने यहाँ लिख ली है। इसके लिए जो हम फार्मूला यूज़ करेंगे वो है A D minus B C. So हम A D A B C D की वैल्यूज़ निकाल लेते हैं गाइस। ये वैल्यू ए की होगी, B C and D. So हम इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे करेंगे वो देख लेते हैं। सबसे पहले हम थ्री को इस माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करवाएंगे। उसके बाद ए और डी हमने यहाँ वैल्यूज़ लिख ली हैं। देन माइनस की साइन फॉर्मूले की है। देन बी और सी की वैल्यूज़ को हम मल्टीप्लाई करवाएंगे, मीन्स टू और फोर को हमने यहाँ मल्टीप्लाई करवा दिया। थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस माइनस माइनस, उसके बाद माइनस हमने यहाँ लिख दिया है, टू फोर ज़ा एट, माइनस माइनस प्लस नाइन में जब हम एटीन प्लस करेंगे तो सेवनटीन आ जाएगा और बड़े नंबर के साथ क्योंकि माइनस है तो हमने यहाँ माइनस लिख दिया। अशमीज़ाद। सो गाइज ये हमारे पास डी की वैल्यू आ गई है यहाँ पे। उसके बाद गाइज हम डी एक्स की वैल्यू मालूम कर लेते हैं। डी एक्स की वैल्यू मालूम करने के लिए हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे C one C two and B one B two. So मैंने यहाँ लिख लिया है formula. C one C two की वैल्यू हमारे पास फोर और इलेवन आ रही हैं और बी वन बी टू की वैल्यू हमारे पास टू और माइनस थ्री आ रही हैं। यहाँ पे भी हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे A D minus B C. So four को मैं मल्टीप्लाई करूँगी माइनस थ्री से, माइनस की साइन यहाँ मैंने फॉर्मूले की लगा दी है। इलेवन को मैं मल्टीप्लाई करूँगी टू से। सो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस माइनस माइनस, उसके बाद गाइज माइनस की साइन हमने फॉर्मूले की यहाँ लिख ली है। इलेवन को जब हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ट्वेंटी टू आ जाएगा। सो यहाँ हम डी एक्स की वैल्यू मालूम कर रहे हैं। माइनस माइनस प्लस, जब हम ट्वेल्व को ट्वेंटी टू में प्लस करेंगे तो हमारे पास थर्टी फोर आ जाएगा। क्योंकि बड़े नंबर के साथ माइनस की साइन है तो हमने यहाँ माइनस की साइन को ही लिख दिया है। इस तरीके से हमने डी एक्स की वैल्यू भी मालूम कर ली है। अब गाइज हम यहाँ डी वाई की वैल्यू मालूम करेंगे। डी वाई की वैल्यू के लिए हम जो फार्मूला यूज़ करेंगे वो फार्मूला है A one A two and C one C two. So formula मैंने यहाँ लिख लिया है। अब हम इनकी वैल्यूज़ को लिख लेते हैं। वैल्यूज़ के लिए गाइज यहाँ पे ए वन ए टू की वैल्यू हमारे पास थ्री और फोर आ रही है। सी वन सी टू की वैल्यू हमारे पास आ रही है फोर और इलेवन। इसको भी हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे A D minus B C. तो मैं यहाँ लिख लेती हूँ, थ्री को मैं मल्टीप्लाई करूँगी इलेवन से, बीच में यहाँ मैंने माइनस की साइन लिख दी है फॉर्मूले की, और फोर को मैं मल्टीप्लाई करूँगी फोर से। थ्री को जब हम इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थर्टी थ्री हो जाएगा, माइनस फॉर्मूले की मैंने साइन लिख ली है, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन।
थर्टी थ्री में से गाइस जब हम सिक्सटीन को माइनस करेंगे तो हमारे पास सेवनटीन रिमेनिंग बचेगा, जो यहाँ हमने लिख लिया है। ये हमारी डी वाई की वैल्यू यहाँ पर हमें मिल चुकी है। अब फाइनली गाइस हमें एक्स और वाई के दो सॉल्यूशन सेट की वैल्यूज़ मालूम करनी है, जो कि हम मालूम कर लेते हैं। एक्स और वाई के लिए फार्मूला मैंने यहाँ पीछे आपको लिखवा दिया था। सबसे पहले मैं एक्स की वैल्यू मालूम कर लेती हूँ। एक्स के लिए हम डी एक्स को डिवाइड कर रहे होते हैं डी से। सो यहाँ डी एक्स की वैल्यू हमने मालूम करी हुई थी, जो हम लिख लेते हैं, जो कि थर्टी फोर थी माइनस का थर्टी फोर, और डी की वैल्यू हमने मालूम करी थी जो कि माइनस सेवनटीन हमारे पास आ रही थी। देन गाइज माइनस से यहाँ हम माइनस कैंसिल कर देंगे, सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन, सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर। तो एक्स की वैल्यू यहाँ हमारे पास टू आ रही है। इसी तरीके से हम वाई की वैल्यू को मालूम करेंगे। वाई की वैल्यू मालूम करने के लिए हम डी वाई को डिवाइड कर रहे होते हैं डी से। अब हमने दोनों वैल्यूज़ मालूम कर ली हैं, डी वाई की भी और डी की भी, तो हम वो वैल्यूज़ यहाँ लिख देते हैं। डी वाई की वैल्यू हमारे पास प्लस का सेवनटीन आ रही थी और डी की वैल्यू माइनस की सेवनटीन हमारे पास आ रही थी। सो गाइस सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन, सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन। यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे पास रिमेनिंग वन बचता है। इस तरीके से हमने एक्स और वाई की वैल्यूज़ को मालूम कर लिया है, जो कि हमारे पास आ रही है two and minus one. So guys ये हमारा आंसर है Cramer rules equation का। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।